दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्रभास और किंग खान की मूवी सलार और डंकी की 29 दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में। तो इंडिया सुपरस्टार प्रभास की फिल्म सलार बॉक्स ऑफिस पर अपने चार हफ्ते पूरे कर रही है और अपने चार हफ्तों में ये फिल्म बॉक्स ऑफिस के बड़ी बड़ी फिल्मों के रिकॉर्ड्स को ब्रेक कर रही है। तो आज हम बात करेंगे फिल्म सालार के total world wide box office collection के बारे में। तो प्रशांत नील के डायरेक्शन में बनी एक्शन पैक्ड फिल्म सलार, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे pan India superstar Prabhas, Prithviraj Sukumaran, Jagapathi Babu और श्रुति हसन। 22 दिसंबर को रिलीज हुई इस फिल्म को सिनेमाघरों में फाइनली आज चार हफ्ते कंप्लीट हो चुके हैं। कहीं ना कहीं शाहरुख खान की फिल्म डंकी को प्रभास के सालार ने बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से हरा दिया है। जी हाँ दोस्तों, अगर यहाँ पर बात की जाए सलार फिल्म के अब तक के सभी भाषाओं के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो सलार फिल्म का जो अब तक का टोटल इंडियन नेट कलेक्शन है पांच भाषाओं से, वो चार सौ बयासी करोड़ तेरह लाख रुपए का हो चुका है। वहीं इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 575 करोड़ रुपए का हो चुका है। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट से टोटल कमाई की है एक सौ तिरपन करोड़ की। सलार फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है वो 728 करोड़ रुपए का हो चुका है। जी हाँ, फिल्म दुनिया भर से 728 करोड़ की कमाई करके बॉक्स ऑफिस पर सुपर डुपर हिट हो चुकी है। वहीं बॉलीवुड के one of the biggest superstar Shahrukh Khan की फिल्म डंकी को बॉक्स ऑफिस पर 21 दिसंबर 2023 को रिलीज किया गया था और ये फिल्म अपने चार हफ्तों में बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन कर रही है। तो आज हम बात करेंगे फिल्म डंकी के अब तक के टोटल इंडियन और world wide box office collection के बारे में। तो बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान की comedy drama film Dunki film को डायरेक्ट किया था इंडियन सिनेमा के one of the finest director Rajkumar Hirani ने। डंकी फिल्म अभी तक ऑल इंडिया नेट कलेक्शन 233 करोड़ 27 लाख रुपए का कर चुकी है और इंडिया ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है 278 करोड़ रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से एक सौ बानवे करोड़ टोटल कमाए हैं और इसी के साथ डंकी का जो world wide total box office collection है वो हो चुका है 470 करोड़ रुपए। जी हाँ, फिल्म दुनिया भर में 470 करोड़ की कमाई करके बॉक्स ऑफिस पर क्लीन हिट हो चुकी है। और फिल्मों से रिलेटेड ऐसी अपडेट्स पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें।